नमस्कार दोस्तों अब है अपडेट तीवी सीरियल अनुपमा से अनुपमा स्पोयलर अलर्ट तूपते तूपते बचेगा समर नंदिनी का रिष्टा वन्रान संग मुख्कू को रंगों हाथे पर देगी अनुपमा तीवी सीरियल अनुपमा में दर्शकू को आने वाले एपिसोड में और भी जाड़ा हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिलेगा अब तक आपने देखा कि समर नंदिनी से अपनी सगाई तोड़ देता है और वन्रान नंदिनी को खरी खोटी सुनाता है लेकिन आने वाले एपिसोड में जो होगा उसे जानकर आप भी कहेंगे असली एंटर्टेन्मेंट तो यही है अनुपमा कराएगी समर नंदिनी का पैच अप आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अनुपुमा गुसाई हुए समर को नंदिनी से पैच अप करने को कहेंगे अनुपुमा समर से कहेंगे कि जब रिष्टे की डोड टूटती है तो इंसान अंदर से टूट जाता है और जब मेरा और मिस्टर शाह का रिष्टा टूटा था तो सब के सब टूट गए थे शायद आज तक कोई जुन नहीं पाया है समर को पापुजी भी समझाएंगे अनुपुमा की बात का समर्थन पापुजी भी करेंगे बापुजी समर्थ से कहेंगे कि जो भी अनुपुमा कह रही है वो एक्दम सही है बापुजी कहेंगे कि बचपन में तेरा क्रिकेट पैड टूट गया था तो उन्हें उसे जोड कर आज तक समझाल कर रखा है एक खिलोने को जोड कर रखने वाला समर क्या एक रिष्टे के लिए कोशिश नहीं कर सकता? बाबी बापू जी का साथ देंगी और समर को समझाएंगी वनराज भड़काएगा समर को वहीं वनराज समर को इस रिष्टे को दोबारा जोडने से रूखेगा वो समर से कहेगा कि मैं पहले भी एक अंचाहे पिंजडे में कैच था तो मैंने उसे तोड दिया लेकिन अब भी मेरे साथ ऐसा हो रहा है बेन प्यार के रिष्टे से सिर्फ तकलीफ होती है मैं बस यहीं कहना चाहता हूँ कि जो रिष्टा नहीं अच्छा लगे ना बेटा उसे जोड़ना मत रिष्टा वही बनाना जो परफेक्ट हो अनुवा वनराज की बाते सुनका भड़क जाएगी वो वनराज से कहेगी कोई रिष्टा परफेक्ट होता नहीं उसे परफेक्ट बनाना पड़ता है नंदिनी को समझाएगा तोशू आने वले एपिसोड में आप देखेंगे कि तोशू नंदिनी से मिलेगा और उसे समझाने की कोशिश करेगा नंदिनी से तोशू कहेगा कि गुस्से में इंसान सिफ अपना पॉइंट सही साबित करने की कोशिश करता है तुझे इस चीजों को समझ है फिर भी तू ऐसे रियाक्ट कर रही है इस पर नंदिनी कहती है भाई आप भी मुझे ही समझाने आए है ना कि समर को तभी तोशू कहता है तुम मेरी बहन है इसलिए समझाने आया गुस्से में लिए गया पैसले गलत होते हैं और मैं यह अपने परसनल एक्सपीरियंस से कह रहा हूं मालविका पर डोरे डालेगा वन्राज वन्राज गुस्से में अपने केबिन में काम करता है तभी मालविका उसे मनाने के लिए आती है तभी वन्राज मालविका से इमोशनल बात ही करता है वो कहता है कि कोई मुझे समझे, मुझे तुम तो मुझे समझती हो ना, तुमने भी मेरी तरह दो बार चोट खाई है, पहले प्यार करके और फिर शादी करती है वनराज को मालविका संग रंगे हाथ पकड़ेगी अनुपमा इसके बाद वनराज मालविका का हाथ पकड़ लेता है, हो उससे कहता है कि तुम्हें तुम्हें गलत नहीं लगता ना, तुम मुझे भरोसा करती हो ना, ये सुनते ही मालविका भी वनराज का हाथ थाम लेती है इन दोनों को इस तरह अनुपमा देख लेती है इसके बाद अनुपमा वन्राज से कहती है कि आप ये ठीक नहीं कर रहे महरबानी करके अपना घर और अपने बच्चे संभाले तभी वन्राज कहता है यहां से जाओ मेरे लिए सबसे जरूरी है इस वक्त मालविका को संभालना तो इस बारे में आप अपने कमेंट्स शेयर करे इस चैनल को सब्सक्राइब करे इस वीजियो को लाइक करे धन्यवाद